क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे बोल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना है साबुत मूंग के द्वारा तैयार पराठे, जिसको हमने भरवा बना के तैयार हुआ। इस पराठे का स्वाद बहुत अच्छा होता है और थोड़ी सामग्री के द्वारा बन जाता है। गर्मी के दिन में इस तरह आप एक बार पराठा बनाइए, आपको बहुत ही ज़्यादा ये पराठे पसंद आते हैं। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिल के बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए जो सामग्री है उसको देख लेते हैं। आज का पराठा हम साबुत मूंग के द्वारा बना के तैयार करेंगे। एक कटोरी हमने साबुत मूंग लिया था, जिसको चार से छः घंटे के लिए भिगो के आप तैयार कर लीजिए या फिर इसको पूरी रात के लिए भिगो के रख सकते हैं। मूंग की दाल बहुत जल्दी भीग के तैयार हो जाती है। साबुत मूंग बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, इसके पराठा भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। इससे पहले भी हमने पराठे की रेसिपी आपके साथ शेयर की है। इस दाल को हमने छः घंटे के लिए भिगो दिया था। भिगोने के बाद इसके पूरे पानी को निकाल देते हैं और दो बार इस दाल को फिर से अच्छी तरह से धुल के साफ़ कर लेते हैं। इस तरह देखिए एक कटोरी दाल तैयार है। ग्राम में दाल हमने डेढ़ सौ ग्राम ली थी। इसी के द्वारा पराठे को बना के तैयार करेंगे। सबसे पहले हमने एक प्रेशर कुकर ले लिया। कुकर के अंदर इस पूरी दाल को डाल देते हैं। अब इस मूंग के अंदर हमने पौना टेबल स्पून नमक को डाल दिया। नमक को डाल के इसके अंदर जिस कटोरी से हमने दाल को भिगोया था उसी कटोरी से आधी कटोरी पानी को डाल देती। बहुत ज़्यादा इसके अंदर हमने पानी को नहीं डालना है। दाल को हमने इस तरह से पका के तैयार करना है कि इसके अंदर पानी बिल्कुल भी ना रहे। आधी कटोरी पानी को हमने डाल दिया। ढक्कन लगा के इसको दो सीटी आने तक पका के तैयार कर लेती। जब तक दाल पक के तैयार होती है हमने आटे को गूँथ के तैयार कर लेना है। इसके लिए ढाई सौ से तीन सौ ग्राम हमने गेहूं का आटा लिया। आप मल्टीग्रेन आटे की तरह भी बना के तैयार कर सकते हैं। आधा टेबल स्पून स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया। अब इसको पहले अच्छी तरह से नमक और आटे को मिला लेना है, क्योंकि हमने जो मूंग को उबाला है उसके अंदर भी नमक को डाला है, इसलिए नमक आप ध्यान से इसके अंदर डालिए। क्योंकि अब इसके अंदर थोड़े थोड़े पानी को डालते जाते हैं, आटे को गूँथ के तैयार कर लेना है। पराठे का आटा कभी भी गूँथ के तैयार करिए तो बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं। और इस तरह देखिए आटा गूँथ के तैयार हो गया। अब इसको करीब तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से मसल के तैयार कर लेती। अब इसके अंदर लगभग दो टेबल स्पून हमने तेल को डाल दिया और तेल को डालने के बाद एक मिनट तक आटे को और गूँथ के तैयार कर लेते हैं। और इस तरह देखिए बढ़िया आटा गूँथ के तैयार हो गया। इस आटे को एक बोल के अंदर निकाल के रख लेते हैं और एक प्लेट की सहायता से इसको ढक देते हैं लगभग पाँच मिनट के लिए। तीन से चार हमने लहसुन लिया था, जिसको बारीक टुकड़े में काट के तैयार कर लिया। अगर आप लहसुन पसंद करते हैं तो ज़रूर डालिएगा। थोड़ी सी हमने धनिया पत्ती, तीन से चार हरी मिर्च, एक मीडियम साइज़ के प्याज को छोटे टुकड़े में काट के तैयार किया है। अब जो हमने मूंग की दाल उबाल के रखा था वो पूरी तरह से पक के तैयार हो गई। इस तरह से हमने मूंग की दाल को पका के तैयार करना है। बहुत ज़्यादा इसको हमने नहीं पकाना, नहीं तो पराठा बनाने में दिक्कत होगी। सिर्फ एक कटोरी मूंग में हमने आधी कटोरी पानी डाल के इस दाल को पका के तैयार किया है।
अब इस पूरी दाल को एक थाली के अंदर निकाल के रख लेते हैं। अब इसके अंदर जो हमने धनिया, हरी मिर्च, प्याज, लहसुन, अदरक को काट के रखा है, पूरी को इसके अंदर डाल देते हैं। अगर दाल को पकाते समय थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो जाए तो आप पहले उस पानी को छान के अलग कर लीजिए और सिर्फ इसके अंदर मूंग का उपयोग करना है। अब इन सभी सामग्री को मूंग के साथ अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अभी ये थोड़ा सा गर्म है, हल्का सा मैश करते हुए इसको मिला लेंगे तो एकदम से परफेक्ट भरवा बन के तैयार होगा। और इस तरह देखिए इसका मिश्रण बन के तैयार हो गया। आटा को रखे हुए लगभग 5 मिनट हो गया है। अब पराठा बनाना शुरू करते हैं। एक थाली के अंदर हमने थोड़ा सा सूखा आटा ले लिया, हाथों में उसको लगा के एक मीडियम साइज़ की लोई को निकाल लेते हैं। जैसा छोटा बड़ा पराठा आपको बनाना हो उसी तरह से लोई को निकाल लीजिए। निकालने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसको हाफ सर्कल बना के तैयार कर लेते हैं। और इस तरह देखिए ये कटोरी शेप पे बन के तैयार हो गया। अब इसके अंदर लगभग 4 से 5 टेबल स्पून हमने मिश्रण को भर देना है। ये मत सोचिए कि पराठे फटेंगे, एकदम से अच्छी तरह से इसको हमने भर के तैयार करना है। इस तरह अंगूठे की सहायता से दबा देते हैं इसको। दबाने के बाद साइड से आटे को उठा लेते हैं और ये देखिए बढ़िया ये बन के तैयार हो गया। इसके ऊपर थोड़ा सूखा आटा लगा के और इसको बेलन की सहायता से मीडियम साइज का बेल के तैयार कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं। और इस तरह देखिए पराठा बन के तैयार हो गया है। मूंग का पराठा हमने इसी तरह बनाना है कि जब आप इसको पराठे को बना के तैयार करिए तो मूंग ऊपर से दिखना चाहिए। इसी प्रोसेस के द्वारा बाकी पराठे को भी बना के तैयार कर लेते हैं। एक दूसरा पराठा बनाने के लिए हमने इसको हाफ सर्कल बनाया है। इसके अंदर मूंग की स्टफिंग अच्छी तरह से भर देते हैं, करीब 4 से 5 टेबल स्पून। थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इस पराठे को बना के तैयार कर लिया। गैस पे पहले हमने एक तवा रख दिया था, तवा गर्म हो गया। इसके ऊपर पराठे को डाल देते हैं। जब एक तरफ से सेक जाता है तो इसको हमने पलट देना है। आप इसको घी के द्वारा, तेल या फिर बटर के द्वारा सेक के तैयार कर लीजिए। बच्चों से लेके बड़ों तक ये पराठा बहुत पसंद आएगा। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और इस तरह देखिए एक तरफ से सेक गया, इसको हमने पलट के दूसरी तरफ भी सेक लेना है। अलटते पलटते हुए पराठे को सेक के तैयार कर लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा सारे पराठे को बना के तैयार कर लेते हैं। मूंग के भरवा पराठे को आप दही के साथ खाइए, अचार के साथ खाइए या फिर चटनी के साथ खाना पसंद करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है, वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे कमेंट करके बताइएगा इस तरह आपने भरवा पराठे मूंग के बनाए तो आपको कैसा लगा। स्वाद के साथ साथ सेहत का भी ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारे वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।